अगर Pakistan में किसी ने Bangladesh जैसी अराजकता पैदा करने की कोशिश की तो अल्लाह की कसम हम उसे कामयाब नहीं होने देंगे। पाकिस्तानियों को ये चेतावनी Pakistan के सेना प्रमुख ने दी है। लेकिन क्यों? आखिर आर्मी चीफ को ये चेतावनी क्यों देनी पड़ी? क्या है पूरा मामला, आपको विस्तार से समझाते हैं। दरअसल बांग्लादेश में तख्तापलट के बाद Pakistan के सोशल मीडिया पर मीम्स वायरल हो रहे हैं, जिनमें कहा जा रहा है कि Pakistan की मौजूदा हालत भी Bangladesh जैसी ही है, क्योंकि Pakistan में महंगाई चरम पर है, कई राज्यों के लोग सड़कों पर हैं और सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं, जिनके खिलाफ स्थानीय पुलिस और आर्मी लगातार कार्रवाई कर रही है। और इन्हीं मीम्स को लेकर Pakistan के आर्मी चीफ असीम मुनीर का गुस्सा फूट पड़ा और उन्होंने प्रदर्शनकारियों और मीम्स शेयर करने वालों को कड़ी चेतावनी दे डाली। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, अगर Pakistan में किसी ने Bangladesh जैसी अराजकता पैदा करने की कोशिश की तो अल्लाह की कसम हम उसे कामयाब नहीं होने देंगे। अगर किसी ने कोशिश की तो उसे सेना से सामना करना होगा। इस दुनिया में कोई भी ताकत Pakistan को नुकसान नहीं पहुंचा सकती, क्योंकि ये देश कयामत तक रहेगा। रिपोर्ट के मुताबिक पाक सेना प्रमुख एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए मौलवियों को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा, Pakistan दुनिया के लिए कितना अहम है, अगर आपको ये जानना है तो इराक, सीरिया और लीबिया को देख लीजिए। Pakistan की मौजूदगी दुनिया में है और हमेशा बनी रहेगी, क्योंकि इसे आखिरी वक्त तक के लिए बनाया गया है। इस दौरान उन्होंने देश में शांति एवं अस्थिरता को बचाए रखने के लिए सेना के समर्पण की तारीफ भी की। साथ ही देश में अराजकता फैलाने के लिए सोशल मीडिया को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया से देश का राजनीतिक और सामाजिक ताना-बाना बिगड़ रहा है। ऐसी कोशिश करने वाले लोगों के खिलाफ गिरफ्तारियां और कानूनी कार्रवाई की जा रही है। मीडिया रिपोर्ट्स में यह भी दावा किया गया है कि Pakistan स्टूडेंट फेडरेशन यानी कि पीएसएफ ने सेना को 30 अगस्त तक अल्टीमेटम दे दिया है। छात्र संगठन की मांग है कि 30 अगस्त तक पूर्व पीएम इमरान खान को रिहा किया जाए। अगर सेना ऐसा नहीं करती है तो Bangladesh की तर्ज पर उग्र प्रदर्शन होगा, जिसकी वजह से Pakistan में जारी राजनीतिक तनाव भी काफी बढ़ेगा। छात्रों की मांग है कि पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान बेगुनाह हैं और उन्हें जल्द कैद से बाहर निकाला जाए। उनकी ये मांग Bangladesh में sheikh hasina सरकार के तख्तापलट के बाद सामने आई है। और ये भी माना जा रहा है कि Bangladesh के आंदोलन के बाद ही पाकिस्तानी युवाओं ने प्रेरणा ली और वो अपने देश की सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन करने के लिए राजी हुए हैं। रिपोर्ट्स की माने तो Pakistan के पूर्व पीएम इमरान खान ने सेना को लेकर जेल से बड़ा ऐलान कर दिया। इमरान खान ने कहा कि अगर 9 मई के दंगों के उनकी पार्टी पीटीआई पर लगे आरोप साबित होते हैं तो वो माफी मांगने को तैयार हैं। इमरान के इस बयान के बाद छात्र संगठनों में आक्रोश है और वो जल्द से जल्द इमरान खान की रिहाई चाहते हैं, जिसे लेकर छात्र सोशल मीडिया पर ट्रेंड भी चला रहे हैं। ऐसे में ये माना जा रहा है कि Pakistan में भी Bangladesh जैसे हालात बन सकते हैं। इस खबर पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।